Hello and welcome to Allviews, मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जो बिहार की करंट अफेयर्स थी जून की, उसमें जो एक न्यूज़ ये थी करंट अफेयर्स की, जो postal ballot की सुविधा जो देती है Election commission of India, वो पैंसठ साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को भी अवेलेबल होगी, ऐसा न्यूज़ था। ठीक है, ऐसा उसमें ये भी था कि जो इसेंशियल सर्विस में जो लोग एम्प्लॉयड हैं जैसे डॉक्टर, उन लोगों को भी ये पोस्टल सर्विस की facility अवेलेबल होगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया था कि जो लोग कोविड से जूझ रहे हैं, जो कोविड से इन्फेक्टेड हो जाएंगे इलेक्शन के टाइम में, उन्हें भी ये postal ballot की सुविधा देगी ताकि वो कहीं हॉस्पिटल में रहें या क्वारंटीन सेंटर में रहें तो वो वहाँ से वोट कर सकें postal ballot के थ्रू। लेकिन अभी रिसेंटली ये निकल के आ रही है खबर थोड़े दिनों के बाद, यानी जब ये नियम बदले थे उसके 10-12 दिन के बाद ये खबर निकल के आ रही है कि जो Election commission of India ने अभी के लिए इन सारे नियम्स को होल्ड पे रख दिया गया है। इनफैक्ट सारे नियम्स नहीं, जो इनमें से एक नियम है कि जो पैंसठ साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को भी देने की बात कही गई थी postal ballot की सर्विस, उसे होल्ड पर रखा गया है। आपको पता होगा कि postal ballot की सर्विस जो है पहले से ही 80 साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को अवेलेबल थी। ठीक है, साथ ही साथ आर्म्ड फोर्सेस को भी अवेलेबल है बाय डिफ़ॉल्ट, और साथ ही साथ आर्म्ड फोर्सेस को वोट थ्रू प्रॉक्सी के भी सिस्टम अवेलेबल है, यानी वो अपने बदले किसी और से वोटिंग करा सकते हैं। ठीक है, वोटिंग देने वाला आदमी जाएगा रिटर्निंग ऑफिसर के पास रिटर्न लेकर के कि ये आदमी जो है आर्म्ड फोर्सेस में सर्विस दे रहे हैं और इनके एवज में आज मैं वोट करने वाला हूँ, अगर रिटर्निंग ऑफिसर उसे अलाउ करे तो वो वोट दे सकते हैं। तो ऐसा ऑलरेडी प्रोविजंस हैं हमारे इलेक्टोरल रिफॉर्म 1996 के बाद से, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के तहत। ठीक है, तो जैसा कि मैंने कहा कि ये जो अभी अभी Election commission of India ने नियम बनाए थे कि पैंसठ साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को भी postal ballot की सुविधा दी जाएगी, तो अभी पॉलिटिकल पार्टी जो बिहार में है काफ़ी उन्होंने हल्ला मचाया और Election commission of India को एक लेटर लिखा कि आप अगर ये facility देते हैं तो जो रूलिंग पार्टी है बिहार में nda, ठीक है, jdu की जो बेसिकली बिहार की पार्टी है और पूरी nda nda गठबंधन जो है वो चल रहा है बिहार में, तो nda जो है वो बेसिकली इसका फ़ायदा उठा सकता है और जो पैंसठ साल से ज़्यादा और अस्सी साल से कम उम्र के व्यक्ति हैं उन लोगों की वोट अपने पक्ष में ले सकता है। ठीक है, ये आशंका जताई और ऐसा लेटर लिखा। इलेक्शन कमीशन ने थोड़े दिनों के बाद इस जो नियम को है कि पैंसठ साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को दिया जाएगा postal ballot की सुविधा, इस नियम को अभी के लिए होल्ड पर रख दिया गया है और कहा है कि बिहार के इलेक्शन 2020 में इस नियम का पालन नहीं होगा। ठीक है, Election commission of India ने क्या लॉजिक दिया? उन्होंने कहा कि उनके पास लॉजिस्टिक अवेलेबल नहीं है, उनके पास लोग अवेलेबल नहीं है, उनके पास इतनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है कि इतने सारे लोगों को postal ballot की सर्विस अवेलेबल करा सके इतनी जल्दी। ठीक है, और जो दूसरी बात थी कि जो इसेंशियल सर्विस में लोग एम्प्लॉयड हैं उनके और जो कोविड कोविड इन्फेक्टेड लोग हैं, क्या उनको postal ballot की सुविधा की अवेलेबिलिटी होगी? तो ऐसा अभी तक कुछ भी अपडेट नहीं आया है Election commission of India की तरफ से। पहले उसमें बताया गया था कि हाँ इन लोगों को भी postal ballot की facility available होगी। लेकिन अभी जब नया नियम बदला, यानी जब Election commission of India ने कुछ नियमों को होल्ड पे रख दिया, तो इन दोनों लोगों के बारे में जो एम्प्लॉयड है इसेंशियल सर्विस में और जिन्हें कोविड हो चुका होगा उस वक्त, ठीक है, जब वो वोटिंग हो रही होगी, तो उस वक्त जिन लोगों को कोविड हो चुका होगा, क्या उन लोगों को postal ballot की सुविधा अवेलेबल होगी या नहीं, इस पर Election commission of India का कुछ भी साफ राय नहीं है अभी तक। ठीक है, तो आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज ये कह रही हैं कि उनके दबाव में आकर उनके लेटर के बाद Election commission of India ने ऐसा फैसला लिया है कि पैंसठ साल से ज़्यादा के उम्र के व्यक्ति को postal ballot की सुविधा अवेलेबल ना कराई जाए। और Election commission of India ये कह रही है कि उनकी लॉजिस्टिक की अनअवेलेबिलिटी के कारण उन्हें ये नियम अपने होल्ड पे रखने पड़ रहे हैं और अभी के लिए बिहार के इलेक्शन में ये नियम कानून अप्लाई नहीं होंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा। और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में जो जून 2020 का जो करंट अफेयर्स है बिहार का, उसमें मैंने कवर किया है, तो मैं उसका लिंक यहाँ पर दे दूँगा, आप उसको विजिट कर सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। ये छोटा सा अपडेट था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे साथ जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Till then tata bye bye, thank you so much.